नमस्कार दोस्तों, आज हम समझेंगे option trading में Option Chain क्या होती है। दोस्तों आज हम Option Chain को बेसिक से एडवांस लेवल तक सीखने वाले हैं। दोस्तों वीडियो की शुरुआत करें उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए मोटिवेशन का काम करता है। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिए। दोस्तों जब हम option trading की दुनिया में कदम रखते हैं तो हमें बहुत सारी नई चीज़ों के बारे में पता चलता है, जिन्हें देखकर आप पता लगा सकते हैं कि ऑप्शंस के प्राइस कब ऊपर जाएंगे या कब नीचे जाएंगे। उन्हीं में से एक है Option Chain, जो आपको option trading में सक्सेसफुल होने में बहुत कारगर साबित होगी। दोस्तों बहुत बड़े-बड़े ट्रेडर हैं जो Option Chain डाटा एनालिसिस करके ही option trading करते हैं, यानी कि अगर आप भी Option Chain डाटा को सही से रीड करना और सही से एनालिसिस करना सीख जाते हैं तो आप भी Option Chain डाटा के द्वारा ट्रेडिंग करके अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम समझते हैं कि Option Chain क्या होती है। दोस्तों option trading में Option Chain एक बहुत ही पावरफुल टूल होता है, जिसे देखकर बहुत सारे ट्रेडर ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं। Option Chain एक तरह का चार्ट होता है जो अलग-अलग स्ट्राइक प्राइस के कॉल और पुट ऑप्शंस का डिटेल डेटा दिखाती है। Option Chain डाटा एनालिसिस करके आप अपनी ट्रेडिंग एक्यूरेसी को बढ़ा सकते हैं। option trading में Option Chain एक पावरफुल टूल की तरह काम करती है, जिससे आपको सभी जरूरी डिटेल डेटा एक ही जगह पर मिल जाता है। कुछ ट्रेडर्स के लिए Option Chain को समझना बहुत कठिन होता है, क्योंकि जब भी कोई पहली बार Option Chain को देखता है तो वह बहुत सारे नंबर्स को देखकर कंफ्यूज हो जाता है। लेकिन आप चिंता मत कीजिए, अब हम Option Chain को इतने सिंपल तरीके से समझने वाले हैं कि इस वीडियो को पूरा देख लेने के बाद आपको Option Chain के विषय में ए टू जेड जानकारी आसानी से समझ में आ जाएगी। इसके बाद आपको किसी और से सीखने की जरूरत नहीं होगी कि Option Chain क्या होती है और इसको कैसे एनालाइज करते हैं। अभी के लिए आप बस इतना समझ लीजिए कि Option Chain एक ऐसा टूल है जो आपकी ट्रेडिंग एक्यूरेसी को बढ़ाने में मदद कर सकती है। यानी कि अगर आप Option Chain डाटा को अच्छे से एनालिसिस करना सीख जाते हैं तो आपके अधिकतर ट्रेड प्रॉफिटेबल हो जाएंगे। दोस्तों अगर आपने ध्यान दिया होगा तो आपको समझ में आ गया होगा कि Option Chain यह दो शब्दों से मिलकर बना है, ऑप्शन और चेन। ऑप्शन के विषय में तो आप सभी जानते ही हैं कि दो प्रकार के ऑप्शंस होते हैं, कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन। कॉल ऑप्शन को सीई यानी कि कॉल यूरोपियन सिंबल से दर्शाया जाता है और पुट ऑप्शन को पीई यानी कि पुट यूरोपियन सिंबल से दर्शाया जाता है। कॉल और पुट ऑप्शंस के बहुत सारे डेटा हमें एक चेन के रूप में दिखाई देते हैं, चाहे वह स्ट्राइक प्राइस हो, वॉल्यूम हो या ओपन इंटरेस्ट हो, इन सभी डेटा की एक पूरी चेन बन जाती है, इसलिए इसको Option Chain बोला जाता है। दोस्तों, Option Chain को बारीकी से समझने के लिए आपको in the money, at the money और आउट ऑफ द मनी को समझना बहुत जरूरी है। साथ ही आपको ऑप्शन ग्रीक्स की भी समझ होना बहुत जरूरी है। इनके विषय में हम पहले ही सीख चुके हैं और मुझे लगता है कि आपको यह समझ में भी आ गए होंगे। तो चलिए अब हम सीधे Option Chain को समझने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर मैंने अपने पीसी में गूगल क्रोम को खोल रखा है। आप चाहे तो कोई दूसरा टूल भी यूज कर सकते हो, जैसे कि इंटरनेट एक्सप्लोरर, लेकिन मुझे गूगल क्रोम पसंद है इसलिए मैं इसका ही यूज करूंगा। अब हमें Option Chain डाटा देखने के लिए सबसे पहले गूगल पर Option Chain एनएसई लिखकर सर्च करना है। अब आपको यहाँ पर एनएसई इंडिया का वेब पेज दिखाई दे रहा होगा, हमें इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो, आपके सामने एनएसई Option Chain का वेब पेज खुल जाएगा, जो कि कुछ इस तरह का दिखाई देगा, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको Option Chain को एनएसई के वेब पेज पर इसलिए समझा रहा हूं क्योंकि आप में से हर कोई अलग-अलग ट्रेडिंग ऐप का यूज करता है, लेकिन एनएसई का यह वेब पेज सभी के लिए बिल्कुल फ्री में अवेलेबल है, जिसके कारण इसका यूज हर कोई कर सकता है। लेकिन इसका यूज हम ट्रेडिंग में नहीं कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर प्राइस थोड़े लेट अपडेट होते हैं। तो चलिए अब हम Option Chain को समझने की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको लेफ्ट साइड में दिखेगा व्यू ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट फॉर। यहाँ से आप इंडेक्स जैसे कि निफ्टी, फिन निफ्टी, बैंक निफ्टी या मिड कैप निफ्टी को सिलेक्ट करके उसका पूरा Option Chain डाटा देख सकते हैं। इसके बाद आपको दिखेगा सिलेक्ट सिंबल का ऑप्शन। इसमें आप किसी भी स्टॉक को सिलेक्ट करके उसका पूरा Option Chain डाटा देख सकते हैं। इसके बाद अगला ऑप्शन आपको दिखेगा एक्सपायरी डेट का। इसमें आप किसी भी इंडेक्स या स्टॉक की एक्सपायरी डेट को सिलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद आपको दिखेगा स्ट्राइक प्राइस का ऑप्शन। इसमें आप किसी भी इंडेक्स या स्टॉक के पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस को सिलेक्ट कर सकते हो और देख सकते हैं कि अलग-अलग एक्सपायरी डेट पर पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस में क्या हो रहा है। जैसे कि मैं यहाँ पर निफ्टी की 17,500 की स्ट्राइक प्राइस को सिलेक्ट करता हूँ और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अलग-अलग एक्सपायरी डेट में निफ्टी के 17,500 की स्ट्राइक प्राइस पर कॉल और पुट ऑप्शन में क्या चल रहा है। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि लेफ्ट साइड में आपको कॉल ऑप्शंस दिखाई देंगे और राइट साइड में आपको पुट ऑप्शंस दिखाई देंगे। लेफ्ट साइड में आपको कॉल ऑप्शंस का डाटा दिखता है और राइट साइड में आपको पुट ऑप्शंस का डाटा दिखता है और बिल्कुल बीच सेंटर में स्ट्राइक प्राइस वाला कॉलम होता है। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर निफ्टी की Option Chain खोल रखी है, तो यहाँ पर आप निफ्टी के अलग-अलग स्ट्राइक प्राइस देख सकते हैं, जैसे कि 17,500, 17,550, 17,600, 17,650, 17,700, 17,750, 17,800, सत्रह हजार आठ सौ पचास। और आपको ऊपर से नीचे तक जितने भी दिख रहे हैं ये सभी निफ्टी के अलग-अलग स्ट्राइक प्राइस हैं। स्ट्राइक प्राइस कॉल और पुट ऑप्शंस के लिए एक ही होते हैं। स्ट्राइक प्राइस हमेशा Option Chain के सेंटर में होता है, जबकि कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन हमेशा स्ट्राइक प्राइस के अगल-बगल में होते हैं। स्ट्राइक प्राइस का कॉलम सबसे महत्वपूर्ण होता है क्योंकि पूरी Option Chain का डेटा स्ट्राइक प्राइस से जुड़ा होता है। आपको कॉल और पुट दोनों ऑप्शंस की तरफ कुछ अलग-अलग कॉलम दिखाई दे रहे होंगे, जैसे कि ask quantity, ask, bid, bid quantity, change, LTP, IV, volume, change in open interest और ओपन इंटरेस्ट। ये सभी 10-10 कॉलम आपको कॉल और पुट ऑप्शंस दोनों ही तरफ दिख रहे होंगे। चलिए अब हम इन दसों कॉलम्स को एक-एक करके डिटेल में समझ लेते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं आस्क प्राइस को। कॉल और पुट ऑप्शन दोनों साइड में आस्क प्राइस का मतलब होता है कि अलग-अलग स्ट्राइक प्राइस पर सेलर किस प्रीमियम प्राइस पर कॉल और पुट ऑप्शंस को बेचने को तैयार हैं। अब हम बात करते हैं आस्क क्वांटिटी की। कॉल और पुट ऑप्शन दोनों साइड में आस्क क्वांटिटी का मतलब होता है कि अलग-अलग स्ट्राइक प्राइस पर सेलर ने कितनी क्वांटिटी में आस्क ऑर्डर प्लेस किए हैं। अब हम बात करते हैं बिड प्राइस की। कॉल और पुट ऑप्शन दोनों साइड में अलग-अलग स्ट्राइक प्राइस पर बायर किस प्रीमियम प्राइस पर कॉल और पुट ऑप्शंस को खरीदने को तैयार हैं। अब हम बात करते हैं बिड क्वांटिटी की। कॉल और पुट ऑप्शन दोनों साइड में बिड क्वांटिटी का मतलब होता है कि अलग-अलग स्ट्राइक प्राइस पर बायर्स ने कितनी क्वांटिटी में बिड ऑर्डर प्लेस किए हैं। अब हम बात करते हैं एलटीपी की। कॉल और पुट ऑप्शन दोनों साइड में एलटीपी का मतलब होता है लास्ट ट्रेड प्राइस। यह अलग-अलग स्ट्राइक प्राइस का लास्ट ट्रेड प्राइस होता है, मतलब कि यह हमें बताता है कि अलग-अलग स्ट्राइक प्राइस के प्रीमियम प्राइस का लास्ट ट्रेड किस प्राइस पर ट्रेड हुआ था। दोस्तों एलटीपी हर सेकंड चेंज होती रहती है। अब हम बात करते हैं चेंज की। कॉल और पुट ऑप्शन दोनों साइड में चेंज हमें यह बताता है कि अलग-अलग स्ट्राइक प्राइस के प्रीमियम प्राइस की कल की क्लोजिंग के मुकाबले आज एलटीपी में कितना बदलाव आया है। अगर सीधे-सीधे कहूं तो एलटीपी में होने वाले बदलाव को चेंज का कॉलम दिखाता है। अब हम बात करते हैं आईवी की। आईवी का मतलब होता है इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी। आईवी अलग-अलग स्ट्राइक प्राइस के कॉल और पुट ऑप्शन की एक्सेप्टेड वॉलेटिलिटी को दर्शाती है, मतलब कि आईवी आपको बताती है कि किस कॉल और पुट ऑप्शन में कितनी ज्यादा वॉलेटिलिटी हो सकती है। option trading में आईवी एक बहुत महत्वपूर्ण फैक्टर होता है। अगर आप आईवी के विषय में और डिटेल में समझना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, बाद में मैं इसका एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। अब हम बात करते हैं वॉल्यूम की। कॉल और पुट ऑप्शन दोनों साइड में वॉल्यूम हमें यह बताता है कि अलग-अलग स्ट्राइक प्राइस में दिन के दरमियान कुल कितनी ट्रेडिंग हुई है।
अब हम बात करते हैं ओपन इंटरेस्ट की। कॉल और पुट ऑप्शन दोनों साइड में ओपन इंटरेस्ट हमें यह बताता है कि अलग अलग स्ट्राइक प्राइस पर लोगों ने कितनी पोजीशन बना रखी है। Option Chain में ओपन इंटरेस्ट का डेटा हमेशा लोट साइज में लिखा होता है। अब हम बात करते हैं चेंज इन ओपन इंटरेस्ट की। कॉल और पुट ऑप्शन दोनों साइड में चेंज इन ओपन इंटरेस्ट का मतलब होता है कि कितनी पोजीशंस में बदलाव हुआ है। अगर कॉल साइड में ओपन इंटरेस्ट घटता है तो इसका मतलब यह है कि पुट साइड में ओपन इंटरेस्ट बढ़ रहा है, और अगर पुट साइड में ओपन इंटरेस्ट घटता है तो इसका मतलब है कि कॉल साइड में ओपन इंटरेस्ट बढ़ रहा है। दोस्तों जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि कॉल ऑप्शन की साइड में आपको ऊपर की तरफ वाले ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में पीले कलर का बैकग्राउंड दिखाई दे रहा होगा और नीचे की तरफ वाले ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में सफेद कलर का बैकग्राउंड दिखाई दे रहा होगा। वहीं पुट ऑप्शन की साइड में आपको ऊपर की तरफ वाले ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में सफेद कलर का बैकग्राउंड दिखाई दे रहा होगा और नीचे की तरफ वाले ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट में पीले कलर का बैकग्राउंड दिखाई दे रहा होगा। तो इस कलर डिफरेंस का मतलब क्या होता है, मैं आपको बता दूं कि जो नंबर्स आपको पीले कलर वाले बैकग्राउंड में दिखाई दे रहे हैं वो इन द मनी के ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट हैं और जो आपको सफेद कलर के बैकग्राउंड में दिखाई दे रहे हैं वो सभी आउट ऑफ द मनी के ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट हैं। अब मैं स्क्रॉल डाउन करके पूरा नीचे की तरफ आ जाता हूं। आप यहां पर देखिए कि हमें यहां पर टोटल का एक कॉलम दिखाई दे रहा है जिसमें हमें कॉल और पुट ऑप्शन के ओपन इंटरेस्ट का टोटल और वॉल्यूम का टोटल दिखाई दे रहा है। इस ओपन इंटरेस्ट और वॉल्यूम के टोटल से हम किसी भी अंडरलाइंग एसेट के पीसीआर ओपन इंटरेस्ट और PCR Volume को निकाल सकते हैं। पीसीआर ओपन इंटरेस्ट और PCR Volume क्या होता है अभी हम थोड़ी ही देर में समझ लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमने Option Chain के हर एक कॉलम को समझ लिया है। तो चलिए दोस्तों अब हम समझते हैं पीसीआर ओपन इंटरेस्ट क्या होता है और इसको देखने से हमें option trading में क्या फायदा मिलता है। दोस्तों पीसीआर ओपन इंटरेस्ट का मतलब होता है पुट कॉल रेशियो का open interest. PCR open interest की मदद से हमें यह पता चलता है कि मार्केट अभी अप ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड में, या मार्केट ओवरबोट है या ओवरसोल्ड है या फिर मार्केट साइडवेज है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि पीसीआर ओपन इंटरेस्ट का कैलकुलेशन फॉर्मूला क्या होता है। दोस्तों पीसीआर ओपन इंटरेस्ट की वैल्यू निकालने के लिए आपको Option Chain में से total put open interest divided by total call open interest और जो वैल्यू आपके सामने आएगी वो होगी पीसीआर ओपन इंटरेस्ट की करंट वैल्यू। तो चलिए अब Option Chain में हम कॉल और पुट ऑप्शंस की टोटल ओपन इंटरेस्ट की वैल्यू से पीसीआर ओपन इंटरेस्ट की वैल्यू निकाल कर देखते हैं। तो जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि पुट साइड में टोटल ओपन इंटरेस्ट नौ लाख सैंतीस हजार तीन सौ तीस है और कॉल साइड में टोटल ओपन इंटरेस्ट सात लाख पिचासी हजार नौ सौ तिरानवे है। तो अब हम टोटल पुट ओपन इंटरेस्ट जो है नौ लाख सैंतीस हजार तीन सौ तीस divided by total call open interest जो है सात लाख पिचासी हजार नौ सौ तिरानवे, तो हमारे सामने इसकी वैल्यू निकल कर आती है वन पॉइंट वन नाइन। दोस्तों ध्यान रहे कि पीसीआर ओपन इंटरेस्ट की यह वैल्यू लगातार बदलती रहती है और हमें इस तरह इसका कैलकुलेशन करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यह आजकल हमारे ट्रेडिंग ऐप में ऑटोमेटिक ही हो जाती है। मैंने तो बस आपको समझाने के लिए यहाँ पर यह कैलकुलेशन करके दिखाया है। तो अब जो पीसीआर ओपन इंटरेस्ट की ये जो वैल्यू निकल कर आई है, इससे हमें क्या पता चलता है, चलिए समझ लेते हैं। दोस्तों अगर पीसीआर ओपन इंटरेस्ट की वैल्यू एक या उसके आसपास है तो इसका मतलब यह है कि मार्केट अभी साइडवेज ट्रेंड में है। अगर पीसीआर ओपन इंटरेस्ट की वैल्यू एक से एक दशमलव सात तक है तो इसका मतलब है कि मार्केट अभी बुलिश ट्रेंड में है। अगर पीसीआर ओपन इंटरेस्ट की वैल्यू एक दशमलव सात या इससे ज्यादा है तो इसका मतलब है कि अभी मार्केट ओवरबॉट हो चुका है। यहाँ से मार्केट में डाउनसाइड रिवर्सल आ सकता है। अगर पीसीआर ओपन इंटरेस्ट की वैल्यू एक से जीरो दशमलव सात तक है तो इसका मतलब है कि मार्केट अभी बेरिश ट्रेंड में है। अगर पीसीआर ओपन इंटरेस्ट की वैल्यू जीरो दशमलव सात या इससे कम है तो इसका मतलब है कि मार्केट अभी ओवरसोल्ड हो चुका है। यहाँ से मार्केट में अपसाइड रिवर्सल आ सकता है। दोस्तों मुझे लगता है कि अब आपको पीसीआर ओपन इंटरेस्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम समझते हैं कि PCR Volume क्या होता है और इसको देखने से हमें option trading में क्या फायदा मिलता है। दोस्तों जिस तरह पीसीआर ओपन इंटरेस्ट काम करता है, बिल्कुल ठीक उसी तरह PCR Volume भी काम करता है और दोनों का कैलकुलेशन भी बिल्कुल सेम तरीके से होता है। लेकिन आपके दिमाग में कोई कंफ्यूजन ना रह जाए इसलिए मैं आपको इसे भी समझा देता हूँ। दोस्तों PCR Volume का मतलब होता है पुट कॉल रेशियो का वॉल्यूम। PCR Volume की मदद से हमें यह पता चलता है कि मार्केट अभी अप ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड में, या मार्केट ओवरबोट है या ओवरसोल्ड है, या फिर मार्केट साइडवेज है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि PCR Volume का कैलकुलेशन फॉर्मूला क्या होता है। दोस्तों PCR Volume की वैल्यू निकालने के लिए आपको Option Chain में से total put volume divided by total call volume और जो वैल्यू आपके सामने आएगी वो होगी PCR Volume की करंट वैल्यू। तो चलिए अब Option Chain में हम कॉल और पुट ऑप्शंस की टोटल वॉल्यूम की वैल्यू से PCR Volume की वैल्यू निकाल कर देखते हैं। तो जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि पुट साइड में टोटल वॉल्यूम अड़तालीस लाख अट्ठाईस हजार दो सौ नब्बे है और कॉल साइड में टोटल वॉल्यूम उनपचास लाख छत्तीस हजार आठ सौ चौहत्तर है। तो अब हम टोटल पुट वॉल्यूम जो है अड़तालीस लाख अट्ठाईस हजार दो सौ नब्बे divided by total call volume जो है उनपचास लाख छत्तीस हजार आठ सौ चौहत्तर, तो हमारे सामने इसकी वैल्यू निकल कर आती है 0.97। दोस्तों ध्यान रहे कि PCR Volume की यह वैल्यू लगातार बदलती रहती है और हमें इस तरह इसका कैलकुलेशन करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यह आजकल हमारे ट्रेडिंग ऐप में ऑटोमेटिक ही हो जाती है। मैंने तो बस आपको समझाने के लिए यहाँ पर यह कैलकुलेशन करके दिखाया है। तो अब जो PCR Volume की ये जो वैल्यू निकल कर आई है, इससे हमें क्या पता चलता है, चलिए समझ लेते हैं। दोस्तों अगर PCR Volume की वैल्यू एक या उसके आसपास है तो इसका मतलब यह है कि मार्केट अभी साइडवेज ट्रेंड में है। अगर PCR Volume की वैल्यू एक से 1.7 तक है तो इसका मतलब है कि मार्केट अभी बुलिश ट्रेंड में है। अगर PCR Volume की वैल्यू 1.7 या इससे ज्यादा है तो इसका मतलब है कि अभी मार्केट ओवरबॉट हो चुका है। यहाँ से मार्केट में डाउनसाइड रिवर्सल आ सकता है। अगर PCR Volume की वैल्यू 1 से 0.7 तक है तो इसका मतलब है कि मार्केट अभी बेरिश ट्रेंड में है। अगर PCR Volume की वैल्यू 0.7 या इससे कम है तो इसका मतलब है कि मार्केट अभी ओवरसोल्ड हो चुका है। यहाँ से मार्केट में अपसाइड रिवर्सल आ सकता है। दोस्तों मुझे लगता है कि अब आपको PCR Volume अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आप यहाँ पर इस बात को समझिए कि सिर्फ PCR ओपन इंटरेस्ट और PCR Volume की मदद से आप ट्रेडिंग नहीं कर सकते हैं। इनका यूज आपको किसी स्ट्रेटेजी के साथ करना पड़ता है, तभी आपको अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। वो कौन सी स्ट्रेटेजी है जो कि PCR ओपन इंटरेस्ट और PCR Volume को साथ में लेकर काम करती हैं, इसके विषय में हम option trading स्ट्रेटेजी में आगे चलकर अच्छे से समझेंगे, ठीक है ना। चलिए अब हम समझते हैं कि Option Chain में इंट्रिंसिक वैल्यू और टाइम वैल्यू क्या होती है। दोस्तों इंट्रिंसिक वैल्यू का मतलब होता है कि अगर किसी अंडरलाइंग एसेट की आज ही एक्सपायरी हो जाती है तो उसके ऑप्शन की जितनी प्रीमियम बच जाती है उसे ही कहते हैं इंट्रिंसिक वैल्यू। ऑप्शन की इंट्रिंसिक वैल्यू ही उसकी रियल वैल्यू होती है, उसका रियल प्राइस होता है, या कहें कि ऑप्शन प्रीमियम का रियल भाव होता है। दोस्तों intrinsic value in the money के हर स्ट्राइक प्राइस की अलग अलग होती है। अब हम बात करते हैं टाइम वैल्यू की। दोस्तों टाइम वैल्यू का मतलब होता है कि किसी अंडरलाइंग एसेट की एक्सपायरी में जितना टाइम बचा हुआ है उसके आधार पर उस ऑप्शन की प्रीमियम में जो टाइम डिके होता है, मतलब कि टाइम डिके के कारण ऑप्शन की प्रीमियम प्राइस जितनी घट सकती है उस घटने वाली प्राइस को ही टाइम वैल्यू कहते हैं। दोस्तों टाइम वैल्यू भी हर एक स्ट्राइक प्राइस की अलग अलग होती है। दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि कॉल और पुट ऑप्शन दोनों के लिए एट द मनी और आउट ऑफ द मनी पर कोई इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं होती है, इनमें सिर्फ टाइम वैल्यू होती है।
इंट्रिंसिक वैल्यू कॉल और पुट ऑप्शन दोनों के लिए इन द मनी ऑप्शंस में होती है, साथ ही इन द मनी ऑप्शंस की टाइम वैल्यू भी होती है। चलिए अब हम जान लेते हैं कि कॉल और पुट ऑप्शन की इंट्रिंसिक वैल्यू और टाइम वैल्यू कैसे निकालते हैं। सबसे पहले हम कॉल ऑप्शन की इंट्रिंसिक वैल्यू और टाइम वैल्यू निकालते हैं। दोस्तों, कॉल ऑप्शन की इंट्रिंसिक वैल्यू निकालने के लिए आपको करंट मार्केट प्राइस से इन द मनी के कॉल ऑप्शन की जिस स्ट्राइक प्राइस की इंट्रिंसिक वैल्यू निकालनी है उससे माइनस करना पड़ेगा, यानी कि current market price minus in the money call option strike price, और जो वैल्यू हमारे सामने आएगी वो होगी उस स्ट्राइक प्राइस के कॉल ऑप्शन की इंट्रिंसिक वैल्यू या कहे कि रियल वैल्यू। तो जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि अभी निफ्टी सत्रह हजार आठ सौ अट्ठाईस रुपए पर चल रही है और अगर हमें सत्रह हजार सात सौ की स्ट्राइक प्राइस की इंट्रिंसिक वैल्यू निकालना है तो हमें सत्रह हजार आठ सौ अट्ठाईस माइनस सत्रह हजार सात सौ, तो सत्रह हजार सात सौ के स्ट्राइक प्राइस के कॉल ऑप्शन की इंट्रिंसिक वैल्यू निकल कर आएगी एक सौ अट्ठाईस रुपए की। ये सत्रह हजार सात सौ के स्ट्राइक प्राइस के कॉल ऑप्शन की रियल वैल्यू है एक सौ अट्ठाईस रुपए की। जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि एट द मनी और आउट ऑफ द मनी की कोई इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं होती है, इसमें सिर्फ टाइम वैल्यू ही होती है। चलिए अब हम कॉल ऑप्शन की टाइम वैल्यू भी निकालना सीख लेते हैं। दोस्तों, कॉल ऑप्शन की टाइम वैल्यू निकालने के लिए आपको इन द मनी के कॉल ऑप्शन की जिस स्ट्राइक प्राइस की टाइम वैल्यू निकालना है उस ऑप्शन के प्रीमियम प्राइस से उसी स्ट्राइक प्राइस की इंट्रिंसिक वैल्यू से माइनस करना है, यानी कि in the money call option premium price minus same strike price intrinsic value, और जो वैल्यू हमारे सामने निकल कर आएगी वो होगी उसी प्राइस के ऑप्शन की टाइम वैल्यू। तो जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि अभी सत्रह हजार सात सौ के कॉल ऑप्शन की प्रीमियम का प्राइस है एक सौ पिचासी दशमलव पैंसठ रुपए। तो अब हमें एक सौ पिचासी दशमलव पैंसठ माइनस निफ्टी सत्रह हजार सात सौ के कॉल ऑप्शन की इंट्रिंसिक वैल्यू है एक सौ अट्ठाईस रुपए। तो सत्रह हजार सात सौ के स्ट्राइक प्राइस की कॉल ऑप्शन की टाइम वैल्यू निकल कर आएगी सत्तावन दशमलव पैंसठ रुपए की। इस टाइम वैल्यू का यह मतलब है कि जैसे जैसे टाइम बीतेगा या कहें कि टाइम डिके होगा, यह टाइम वैल्यू घटती जाएगी। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप कॉल ऑप्शन की इंट्रिंसिक वैल्यू और टाइम वैल्यू निकाल सकते हैं। अब हम पुट ऑप्शन की इंट्रिंसिक वैल्यू और टाइम वैल्यू निकालते हैं। दोस्तों, पुट ऑप्शन की इंट्रिंसिक वैल्यू निकालने के लिए आपको इन द मनी के जिस पुट ऑप्शन की स्ट्राइक प्राइस की इंट्रिंसिक वैल्यू निकालना है उस स्ट्राइक प्राइस को करंट मार्केट प्राइस से माइनस करना पड़ेगा, यानी कि in the money put option strike price minus current market price, और जो वैल्यू हमारे सामने आएगी वो होगी उस स्ट्राइक प्राइस के पुट ऑप्शन की इंट्रिंसिक वैल्यू या कहें कि रियल वैल्यू। तो जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि अभी निफ्टी सत्रह हजार आठ सौ अट्ठाईस रुपए पर चल रही है और अगर हमें अठारह हजार के स्ट्राइक प्राइस की इंट्रिंसिक वैल्यू निकालना है तो हमें अठारह हजार माइनस सत्रह हजार आठ सौ अट्ठाईस, तो अठारह हजार के स्ट्राइक प्राइस के पुट ऑप्शन की इंट्रिंसिक वैल्यू निकल कर आएगी एक सौ बहत्तर रुपए की। ये अठारह हजार के स्ट्राइक प्राइस के पुट ऑप्शन की रियल वैल्यू है एक सौ बहत्तर रुपए की। चलिए अब हम पुट ऑप्शन की टाइम वैल्यू भी निकालना सीख लेते हैं। दोस्तों, हमें जिस स्ट्राइक प्राइस की टाइम वैल्यू निकालना है उसके ऑप्शन की प्रीमियम प्राइस से उसी स्ट्राइक प्राइस की इंट्रिंसिक वैल्यू से माइनस करना है, यानी कि in the money put option premium price minus same strike price intrinsic value, और जो वैल्यू हमारे सामने निकल कर आएगी वो होगी उस स्ट्राइक प्राइस के ऑप्शन की टाइम वैल्यू। तो जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि अभी निफ्टी अठारह हजार के पुट ऑप्शन की प्रीमियम का प्राइस एक सौ सतहत्तर रुपए का है। तो अब हमें एक सौ सतहत्तर माइनस निफ्टी अठारह हजार के पुट ऑप्शन की इंट्रिंसिक वैल्यू है एक सौ बहत्तर रुपए। तो अठारह हजार के स्ट्राइक प्राइस के पुट ऑप्शन की टाइम वैल्यू निकल कर आएगी पांच रुपए की। इस टाइम वैल्यू का यह मतलब है कि जैसे जैसे टाइम बीतेगा या कहे कि टाइम डिके होगा, यह टाइम वैल्यू घटती जाएगी। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप पुट ऑप्शन की इंट्रिंसिक वैल्यू और टाइम वैल्यू निकाल सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम जान लेते हैं कि Option Chain को देखकर हम किसी अंडरलाइंग एसेट के सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल कैसे जान सकते हैं। दोस्तों, वीडियो में आप निफ्टी की Option Chain देख सकते हैं। Option Chain की मदद से सपोर्ट और रेजिस्टेंस का पता करने के लिए आपको कॉल और पुट ऑप्शन दोनों साइड में आउट ऑफ द मनी के ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट के ओपन इंटरेस्ट को देखना है। कॉल साइड के ओपन इंटरेस्ट से हमें यह पता चलता है कि अंडरलाइंग एसेट का रेजिस्टेंस कहां पर है और पुट साइड के ओपन इंटरेस्ट से हमें यह पता चलता है कि अंडरलाइंग एसेट का सपोर्ट कहां पर है। तो सबसे पहले हम रेजिस्टेंस लेवल को ढूंढना सीखते हैं। तो आपको Option Chain में देखना है कि कॉल ऑप्शन के साइड में जो strike price at the money है उसके सबसे पास वाले आउट ऑफ द मनी में वह स्ट्राइक प्राइस ढूंढना है जिसका ओपन इंटरेस्ट सबसे ज्यादा हो। पर ध्यान रहे, यह एट द मनी से ज्यादा दूर नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों, जैसा कि हम वीडियो में निफ्टी की Option Chain देख रहे हैं और इसमें सत्रह हजार आठ सौ पचास का strike price at the money है और आउट ऑफ द मनी की तरफ सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट हमें अठारह हजार के स्ट्राइक प्राइस पर दिखाई दे रहा है। तो अठारह हजार की स्ट्राइक प्राइस हो जाएगी हमारा पहला रेजिस्टेंस। इसके बाद इससे थोड़ा कम ओपन इंटरेस्ट हमें अठारह हजार एक सौ के स्ट्राइक प्राइस पर दिखाई दे रहा है। तो अठारह हजार एक सौ की स्ट्राइक प्राइस हो जाएगी हमारा दूसरा रेजिस्टेंस। यहाँ पर हमें कोशिश करना चाहिए कि जिस स्ट्राइक प्राइस पर एट द मनी है उससे बिल्कुल पास का सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट वाला स्ट्राइक प्राइस देखें। इससे हमारे रेजिस्टेंस की एक्यूरेसी बढ़ जाती है। अब हम सपोर्ट लेवल ढूंढना सीख लेते हैं। अब आपको Option Chain में देखना है कि पुट ऑप्शन की साइड में जो strike price at the money है उसके सबसे पास वाले आउट ऑफ द मनी में वह स्ट्राइक प्राइस ढूंढना है जिसका ओपन इंटरेस्ट सबसे ज्यादा हो। पर ध्यान रहे यह एट द मनी से ज्यादा दूर नहीं होना चाहिए। तो जैसा कि हम निफ्टी की Option Chain देख रहे हैं और इसमें 17,850 का strike price at the money है और आउट ऑफ द मनी की तरफ सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट हमें 17,800 के स्ट्राइक प्राइस पर दिखाई दे रहा है। तो 17,800 का स्ट्राइक प्राइस हो जाएगा हमारा पहला सपोर्ट। इसके बाद इससे थोड़ा कम ओपन इंटरेस्ट हमें 17,700 के स्ट्राइक प्राइस पर दिखाई दे रहा है। तो 17,700 का स्ट्राइक प्राइस हो जाएगा हमारा दूसरा सपोर्ट। यहाँ पर भी हमें कोशिश करना है कि जिस स्ट्राइक प्राइस पर एट द मनी है उससे बिल्कुल पास का सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट वाला स्ट्राइक प्राइस देखे। इससे हमारे सपोर्ट की एक्यूरेसी बढ़ जाती है। इस प्रकार ओपन इंटरेस्ट की मदद से सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल देखने से आपको यह पता चलता है कि इन सपोर्ट और रेजिस्टेंस से अंडरलाइंग एसेट और ज्यादा ऊपर या नीचे नहीं जा सकता है। यहाँ पर संभावना होती है कि इस सपोर्ट से बाजार वापस ऊपर आ सकता है या इस रेजिस्टेंस से बाजार वापस नीचे जा सकता है। इन सपोर्ट और रेजिस्टेंस की मदद से आप कैंडलस्टिक पैटर्न की पुल बैक ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी को फॉलो कर सकते हो। कैंडलस्टिक पैटर्न की पुल बैक ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी क्या होती है इसे हम आगे चलकर समझेंगे। मुझे लगता है कि अभी तक आपको Option Chain की जानकारी काफी अच्छे से समझ में आ गई होगी। दोस्तों, इस वीडियो में हमने Option Chain को बेसिक से एडवांस लेवल तक सीखा। मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर Option Chain के विषय से जुड़ा कोई भी सवाल आपके दिमाग में है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। गुड बाय, धन्यवाद।